Hello guys, welcome to my channel. Radhe Radhe. ये है मॉर्निंग का समय। सभी जा चुके हैं, बच्चे स्कूल गए हैं, एक बच्चा स्कूल गया, एक नहीं गया है। और ये देखिए सुबह सुबह हर चीज़ इधर उधर बिखेर के जाते हैं। ये अंदर वाली टेबल है और ये दूसरे रूम की टेबल है, इस पर भी सारा सामान बिखरा हुआ पड़ा है। तो मैं पहले इसे सामान को समेट देती हूँ। और यहाँ पर ये घड़ी बंद हो गई है, कभी चलती है कभी बंद हो जाती है। मैंने इसकी बैटरी को भी चेंज करके देखा लेकिन ठीक ही नहीं हो रही, नई लेनी पड़ेगी या इसे ही ठीक करवाना पड़ेगा। और यहाँ पर ये स्कूल नहीं गई है क्योंकि इसकी कुछ क्लासेस, ऑनलाइन क्लासेस रह गई थी, तो आज ये उन्हें पूरा कर रही है क्योंकि इसका फ़ोन खो गया था। और ये देखिए यहाँ पर हर चीज़ इधर उधर बिखरी पड़ी है क्योंकि मॉर्निंग में सभी को जल्दी होती है, मुझे उन्हें भेजने की जल्दी होती है, उन्हें जाने की जल्दी होती है। और ये देखिए आफ्टर ब्रेकफास्ट किचन का ये हाल है। तो चलो इन सबको समेटते हैं। किचन को क्लीन करने के बाद मैंने यहाँ लंच के लिए दाल को भिगो के रख दिया है और अब आ गई हूँ मैं क्लीनिंग के लिए क्योंकि दिवाली की सफाई ऑलमोस्ट मैंने शुरू ही कर दी है। और मैंने ये नीचे वाला ड्रॉर खाली करके इसका सारा सामान उस ऊपर वाले ड्रॉर में पहुँचाना है क्योंकि ये सब मेरे हस्बैंड का सामान है और जो भी कचरा निकला वो निकाल दिया है। और अब इस सामान को मैं ऊपर रख दूँगी। सीढ़ी नहीं है तो मैंने यहाँ एक टेबल पर इस तरह से स्टूल लगा लिया है और इसके ऊपर चढ़ के वहाँ तक मेरा हाथ आसानी से चला जाएगा और मैं इसे बिल्कुल अच्छे से क्लीन कर दूँगी। और ये देखिए पहले मैंने इसे गीले कपड़े से साफ़ किया और फिर इसे सूखे कपड़े से साफ़ किया और इसे बिल्कुल एकदम अच्छे से क्लीन कर दिया है। और ये सब करने के बाद मैं आ गई थी लंच बनाने के लिए क्योंकि जल्दी थी, क्लीनिंग वगैरह के काम में बहुत ही समय लग जाता है। यहाँ मैं बना रही हूँ चना दाल लौकी। दाल को पहले ही मैंने हल्के गर्म पानी में भिगो दिया था और अब यहाँ इस लौकी को भी काट कर इसमें डाल दूँगी। और मेरे पीछे से काफ़ी शोर आ रहा होगा क्योंकि जहाँ मैं रहती हूँ ये मेन गली है, यहाँ कभी भी शांति नहीं रहती है। रात के दो बजे भी आपको यहाँ इतना शोर मिलेगा, बहुत ही ज़्यादा। तो मेरा कोई ऐसा टाइम नहीं होता, यहाँ शोर कम होगा तब मैं वॉइस ओवर करूँगी। तो यहाँ मैंने डाल दिया नमक, हल्दी और थोड़ा सा घी। अब इसे बंद करके यहाँ इसमें चार से पाँच सीटी लगने के लिए रख दूँगी।
और अब यहाँ लगा देंगे दाल में तड़का। एक पैन में लिया ऑयल और टमाटर, प्याज, लहसुन को भी मैंने यहाँ पर ले लिया है। डाल दिया जीरा और प्याज। इसे भून लेंगे और तब तक यहाँ पर मैं टमाटर को भी चॉप कर लूँगी। और यहाँ टमाटर डालने के बाद लहसुन, हरी मिर्ची और बेसिक से मसाले डालकर यहाँ पर मैंने तड़का तैयार कर लिया है। अब इसे अच्छे से भून लेंगे। जल्दबाजी है क्योंकि सफाई के काम करने में इतना टाइम चला जाता है कि पता ही नहीं चलता और फिर जल्दी से लंच भी बनाना होता है, तो इसीलिए मैंने सुबह ही दाल को भिगो के रख दिया था। और ये देखिए दाल भी अच्छे से पक गई है, तड़का भी तैयार है। तो अब इसमें हमने दाल को डाल दिया है और इसमें लौकी है, तो अब इसे एकदम अच्छे से मैश कर देंगे क्योंकि बच्चे हैं, अगर लौकी मुंह में आ जाती है तो वो नखरे करते हैं। और इस तरह से मैश कर देंगे तो उन्हें पता ही नहीं चलेगा इसमें क्या है क्या नहीं। और ये देखिए दाल हमारी बनकर तैयार है। सिंपल सी दाल बनाई है मैंने। और अब यहाँ पर डाल देंगे थोड़ी सी काली मिर्च, ये मेरी फेवरेट है, मैं इसे ज़रूर डालती हूँ। और कसूरी मेथी, ये देखिए, चाहे तो आप यहाँ पर लाल मिर्च का तड़का भी लगा सकते हैं, मैंने नहीं लगाया। और यहाँ पर मैंने चावल के लिए पानी चढ़ा दिया है और अब इसमें उबाल आने देते हैं। उबाल आने के बाद मैंने इसमें चावल डाल दिए थे और अब इसे अच्छे से बॉईल कर लेंगे। ये देखिए चावल बॉयल हो चुके हैं, मैंने इसे स्ट्रेनर में निकाल दिया है। मैं ज़्यादातर चावल इसी तरह बॉयल करके बनाती हूँ क्योंकि हमारे यहाँ पहले मीठे से खाते हैं, बूरा हो, शक्कर हो, उसके साथ खाते हैं। ये देखिए यहाँ मैंने शक्कर को घी में भिगो दिया है, पहले इसके साथ खाएंगे और फिर सब्जी के साथ खाएंगे। ये है चावल, शक्कर, दाल और प्याज को मैंने बारीक बारीक काट दिया है। दिवाली स्टार्ट हो गई है, ज़्यादातर क्लीनिंग के काम शुरू हो गए हैं। और ये लंच मैंने तैयार करके रख दिया था कि जब भी आएंगे तब मैं उन्हें दे दूंगी और अपने बाकी के काम मैंने कर लिए हैं। तो ये था मेरा आज का एक छोटा सा व्लॉग। I hope आपको पसंद आया होगा और पसंद आए तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं और मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलते हैं एक नए ब्लॉग के साथ। बाय।